नमस्कार, welcome to the vision 2.0। मैं हूं Deepak कुमार और आज आप सभी जानने वाले हैं फॉरेन अकाउंट्स मींस विदेशी यात्रा वृतांत के बारे में। साथ ही साथ मैं आपको बताता चलूं कि इसके पहले वीडियो में मैंने आपको आर्कियोलॉजिकल सोर्स मींस पुरातात्विक स्रोत एंड लिटरेरी सोर्स मींस साहित्यिक स्रोत के बारे में आपको बताया था और इस वीडियो में मैंने आपको बताऊंगा फॉरेन अकाउंट्स मीन्स विदेशी यात्रा वृतांत के बारे में आपको बताया जाएगा। नेट हिस्ट्री पेपर सेकेंड के फर्स्ट यूनिट में मैंने आपको बताया था कि नेट हिस्ट्री पेपर सेकंड 10 भागों में विभाजित है और पहले यूनिट्स में प-, 10 यूनिट्स में वित-, विभाजित है और पहले यूनिट में आपको सोर्स वगैरह बताया गया है। तो सोर्स पर मैंने आपको दो लेक्चर ऑलरेडी ले चुका हूं और सोर्स में जो पहले यूनिट में पहले जो भाग है उसमें आपको सोर्स के बारे में, स्रोत के बारे में था, जिसमें स्रोत के तीन प्रकार मुख्य रूप से जो होते हैं, archaeological source, literary source and foreign accounts. तो archaeological source, literary source already मैं बता चुका हूं और इस वीडियो में मैंने फॉरेन अकाउंट्स के बारे में बताऊंगा। इस तरह से जो पहले यूनिट का नेट हिस्ट्री पेपर सेकेंड के पहले यूनिट का जो सोर्स वाले पार्ट्स था, जो भाग था, उसको इस वीडियो के थ्रू खत्म कर दिया जाएगा। और नेक्स्ट जब हम पढ़ाएंगे तो आपको नियोलिथिक, चारकोलिथिक के बारे में बताऊंगा कि नियोलिथिक एज क्या है और चारकोलिथिक एज क्या है, एग्रीकल्चर जो एग्रेरियन जो चीजें हैं वो कैसे उसकी शुरुआत हुई, इन सब के बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे। इसमें आप basically foreign accounts and Hindi में कहें तो विदेशी यात्रा वृतांत पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं फर्स्ट स्लाइड पे और जानते हैं आज क्या कुछ आपके लिए नया है।
जैसा कि स्लाइड्स पे आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा है फॉरेन अकाउंट्स मींस विदेशी यात्रा वृतांत। तो आज आप विदेशी यात्रा वृतांत के बारे में जानेंगे, उसके डेफिनेशन, उसके टाइप्स और उसके मीनिंग्स के बारे में आप जानने वाले हैं। यहाँ पर लिखा है the beginning of the ancient India. मैंने आपको मैं पहले बता दूं कि जो फॉरेन अकाउंट्स विदेशी यात्रा वृतांत क्या होता है। तो इन द प्राचीन समय में, प्राचीन समय में बाहर से फॉरेन अदर कंट्री से जितने भी स्कॉलर, इतिहासकार, राइटर्स भारत में आए हैं, भारत के सामाजिक कंडीशंस को, आर्थिक कंडीशंस को, इकोनॉमिकल कंडीशंस को, ज्योग्राफिकल कंडीशंस को, पॉलिटिकल कंडीशंस को जाना, समझा और यहाँ के लिटरेचर्स को, साहित्य को पढ़ा और यहाँ के समाज के बारे में जानने के प्रयास किया। और इसके बाद उन राइटर ने, उन इतिहासकारों ने, उन स्कॉलरों ने भारत के बारे में कुछ ना कुछ लिखा, अपना विवरण लिखा, यात्रा वृतांत लिखा, बुक्स लिखा, पत्र लिखा, पत्रिकाएं लिखा, जनरल लिखा। उन सभी को हम क्या बोलेंगे, उन सभी को हम आपको फॉरेन अकाउंट्स मीन्स विदेशी यात्रा वृतांत के रूप में हम जानते हैं। वो एक हिस्ट्री के रूप में देखा जाए तो ये काफी इंपॉर्टेंट सोर्स माना जाता है। तो पहले हम जानेंगे कि इन द एंशिएंट पीरियड में जो व्यक्ति आए और उन्होंने जो भी कुछ लिखा उनको हम फॉरेन अकाउंट्स विदेशी यात्रा वृतांत के रूप में जानते हैं। तो पहले जानेंगे कि वो एंशिएंट टाइम पीरियड कब से कब तक माना जाता है, कब से कब तक मानते हैं कि इस कालखंड को हम Ancient India या एंशिएंट टाइम पीरियड कहते हैं। तो ऐसा अलग-अलग इतिहासकारों का अलग-अलग मानना है, लेकिन कुछ ऑलमोस्ट जो इतिहासकार है उनका कहना है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर डिक्लाइन ऑफ गुप्ता एम्पायर, गुप्त साम्राज्य के पतन तक के बीच के जो कालखंड है उस कालखंड को हम Ancient India के रूप में ज-, जानते हैं। ये कुछ इतिहासकारों का मानना है, लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर al-Masudi के भारत में आगमन तक के जो काल है उसको हम Ancient India के रूप में जानते हैं। तो ये हुआ अलग-अलग इतिहासकारों के according to a different type of historians के अनुसार आपको कि कौन से कालखंड को, कि कहाँ से कहाँ तक के कालखंड को प्राचीन इतिहास के रूप में या प्राचीन भारत के रूप में जानते हैं। तो आपको ये मानना है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से लेकर भारत में al-Masudi के आगमन तक के जो बीच के काल है उस काल में जितने भी बाहर से विदेशी अलग देश से जितने भी राइटर्स, हिस्टोरियन, स्कॉलर आए हैं और भारत के बारे में कुछ ना कुछ लिखा उन्होंने, तो उन सभी उनके द्वारा लिखे गए, अ, किताबों को, पत्र को, पत्रिकाएं को हम क्या कहेंगे, फॉरेन अकाउंट्स कहेंगे, और उन व्यक्तियों को हम foreign traveller के रूप में जानते हैं। अब हम नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। इसी को यहाँ पर लिखित रूप में आपको दिया गया है, आप देख लीजिएगा। यहाँ पर कॉल्ड फॉरेन अकाउंट्स यहाँ पर हिंदी में दिया गया है। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या-क्या जाना, तो इस स्लाइड्स में आपने जाना कि किस कालखंड को, अ, किस कहां से कहां तक के कालखंड को हम Ancient India के रूप में जानते हैं और फॉरेन अकाउंट्स क्या होता है, तो इन सब के बारे में जाना। अब नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पर हम यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर लिखा है अरबियन यात्री, चाइनीज यात्री एंड ग्रीक यात्री। बेसिकली देखा जाए तो पूरे प्राचीन भारत को पढ़ेंगे आपको देखने को मिलेगा कि मुख्य रूप से तीन देशों से हमारे यहाँ व्यक्ति या स्कॉलर, हिस्टोरियंस, राइटर आ रहे हैं और भारत के बारे में कुछ ना कुछ लिख रहे हैं, यहाँ भ्रमण करने आ रहे हैं, यहाँ के लिटरेचर को यहाँ के बारे में जानने समझने आ रहे हैं। मुख्य ऐसा नहीं है कि इन तीन कंट्री से ही भारत में आए हैं, अलग कंट्री से भी बहुत सारे आए हैं, लेकिन मुख्य रूप से देखा जाए मेजोरिटी में तो आपको अरब से आए हैं, फिर चाइना से आए चलकर आए हैं, फिर यूनान से चलकर बहुत सारे आए हैं। आप यहाँ पर नक्शे में देख लीजिए, ये आप, आपका चाइना हो गया, ये चाइना हो गया, यहाँ से चलकर भारत में आते हैं एंशिएंट टाइम पीरियड्स में। इसके अलावा आपको ये ग्रीक हो गया, यूनान, और ये इटली हो गया, इन दो यहाँ से भी चलकर, अम, भारत में आ रहे हैं प्राचीन समय में। और ये आपको अरब का, अरब जो वर्ल्ड हो गया, अरब क्षेत्र हो गया, जिसमें आपको, अ, Iran, Iraq, Syria, अ, Saudi Arabia, Yemen, Oman सब आते हैं। ये हो गया अरब कंट्री। तो यहाँ से भी चलकर जैसे आपको al-Masudi हो गए या फिर अल, al-Biruni हो गए, ये सब यहाँ से चलकर आते हैं। तो मुख्य रूप से इन तीनों वर्ल्ड से, चाइना से, ग्रीक एंड इटली से एंड ये अरब वर्ल्ड से चलकर भारत में प्राचीन काल में लोग आए हैं। तो इन देशों से जितने भी व्यक्ति आए हैं, स्कॉलर राइटर आए हैं, उन सबको हम foreign traveller के रूप में जानते हैं और उनके द्वारा लिखे गए किताबों को, पत्र को, पत्रिकाएं को हम फॉरेन अकाउंट्स के रूप में जानते हैं। तो आप नक्शे में आप अच्छे से देख लीजिए यहाँ पर, और मुख्य रूप से आप देख लीजिए इतना के लोगों के बारे में आप पढ़ने वाले हैं। ये जो अरब से आने वाले यात्रियों का आपको विवरण है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो जैसे Suleiman हो गए, al-Masudi हो गए, al-Biruni हो गए, इन तीनों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं।
जैसे यहाँ पर मैं आपको साथ ही साथ बताना चाहूंगा कि हम मुख्य रूप से जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट हैं व्यक्ति, उन्हीं के बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इन तीनों के बारे में अरब से चलकर आए हैं तो इन तीनों के बारे में आप पढ़ने वाले हैं। फिर चाइना से चलकर fa-hien, hiuen tsang, i-tsing जो आए हैं उनके बारे में आप जानेंगे। फिर आपको ग्रीक एंड यूनान से चलकर जो व्यक्ति आए हैं जैसे Herodotus हो गए, इनको फादर ऑफ हिस्ट्री भी बोला जाता है, फादर ऑफ हिस्ट्री भी बोला जाता है। तो इन सब के बारे में हिस्ट्री, Herodotus हो गए, Tesius हो गए, या Ptolemy हो गए, Nearchus हो गए, Aristobulus हो गए, Megasthenes हो गए, Pliny हो गए, और Periplus of the Erythraean Sea एक अज्ञात किताब है, अभी तक इसके राइटर्स को लोग नहीं जानते हैं, अज्ञात के रूप में इसे कंसीडर किया जाता है। तो इन सब के बारे में आप पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और कुछ जानते हैं। ये नक्शे में आपने देख ही लिया कि ये चाइना से चलकर आ रहे हैं, ये अरब से चलकर आ रहे हैं, या ग्रीक एंड इटली से चलकर लोग आ रहे हैं यहाँ पर। अब हम चलेंगे एक एक करके तीनों को पढ़ेंगे। आप जैसा कि स्लाइड्स में आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा है अरबियन स्कॉलर, तो इसमें आप अरबियन स्कॉलर के बारे में पढ़ने वाले हैं कि कितने अरब से चलकर कितने स्कॉलर आए हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अरब से चलकर व्यक्तियों को जो सिलसिला है भारत में आने का वो 8वीं शताब्दी से शुरू होती है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि the arrival of the Arabians in India started from the eighth century. तो 8वीं सदी से, एट सेंचुरी से अरब के लोगों का भारत में आना शुरू होता है। लेकिन ऐसा कहा जाता है, कई किताबों में रेफरेंस दिया गया है कि 8वीं शताब्दी से पहले, एट सेंचुरी से पहले भी अरब से लोग चलकर भारत में आए थे। आपको पहले भी आए थे, आपको साउथ इंडिया में केरल वाले जो तटीय कोस्टल एरियाज है उसमें आए थे, लेकिन उसकी पुख्ता हमारे पास उसकी प्रमाण नहीं है, एविडेंस नहीं है, इसलिए हम उसको नहीं मानते हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से आए थे, आठ शताब्दी से, आठवीं शताब्दी, आठवीं सेंचुरी से पहले भी अरब से चलकर भारत में आए थे, लेकिन हमारे पास उसका प्रमाण नहीं, इसलिए हम मुख्य रूप से आठ, आठवीं शताब्दी से ही मानते हैं कि जो अरब से आने वाले व्यक्तियों का जो सिलसिला है भारत में आठवीं शताब्दी से ही व्यापारिक एंड राजनीतिक रूप से शुरू हुआ। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ पर पहली जो व्यक्ति जो आ रहे हैं अरब से चलकर, उनका नाम है Suleiman. Suleiman जो है ये नौवीं सेंचुरी में भारत आए थे। अब यहाँ पर एक बात और ध्यान देने वाली है कि जब वो नौवीं शताब्दी में आ रहे हैं तो नौवीं शताब्दी के जो समाज है, जो भारत की कंडीशंस हैं, हालात हैं, परिस्थितियां हैं, तो नौवीं शताब्दी के जो चीजें उपलब्ध उन्हीं के बारे में ही Suleiman अपने यात्रा वृत्तांत में लिखेंगे। भारत में नौवीं शताब्दी के जो समाज थी, सोशल कंडीशन थी, इकोनॉमिकल कंडीशन थी, ज्योग्राफिकल कंडीशन थी, रीति रिवाज, वेशभूषा, कल्चर, उन सब के बारे में लिखेंगे। तो आपको यदि एग्जाम में ऐसा पूछा जाए कि Suleiman हैं किस टाइम पीरियड के भारतीय समाज के बारे में अपने विवरण में लिखा है, तो आप बताएंगे, यहाँ पर आपको उत्तर देना होगा, आंसर देना होगा। नाइन्थ सेंचुरी के जो भारतीय समाज है उसके बारे में उन्होंने अपने विवरण में लिखा है। तो और साथ ही साथ आप ये भी ध्यान रखें कि पाल एंड गुर्जर एंड प्रतिहार ये जो डायनेस्टी थी उनके दरबार में Suleiman आए थे। तो पहले देख लेते हैं कि पाल डायनेस्टी कहाँ पर स्थित है, उनकी साम्राज्य कहाँ पर थी एंड गुर्जर एंड प्रतिहार की साम्राज्य भारत में कहाँ पर थी। तो जैसा कि इस नक्शे पर आप देख रहे हैं, ये हो गया आपका पाल डायनेस्टी, ये जो बिहार एंड ये बंगाल वाले क्षेत्र जो है ना, झारखंड बंगाल बिहार वाले क्षेत्र में पाल डायनेस्टी थी। और यहाँ पर आपको गुजरात वाली क्षेत्र में ये जो आप देख रहे होंगे, यहाँ पर कर्सर्स को ध्यान दीजिए, यहाँ पर प्रतिहार डायनेस्टी थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस जो क्षेत्र में Suleiman विजिट कर रहे हैं। तो यदि आपसे सवाल पूछ दिया जाए नेट में कि, कि भारत के किस भाग के सामाजिक व्यवस्था के बारे में अपने विवरण को लिखते हैं, तो आपको बताना होगा कि उत्तर भारत के सामाजिक व्यवस्था के बारे में लिखते हैं, क्योंकि वो इस क्षेत्र में घूम रहे हैं, इस क्षेत्र में नहीं घूम रहे हैं, साउथ इंडिया में वो नहीं जा रहे हैं। तो Suleiman क्या है, उत्तर भारत वाले जो रीजन्स है जहाँ गुर्जर एंड प्रतिहार पाल डायनेस्टी शासन कर रहे हैं, उस क्षेत्र में घूम रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसी क्षेत्र के बारे में वो अपने विवरण में लिखेंगे, इन यहाँ की सामाजिक व्यवस्था के बारे में लिखेंगे। तो आप इसके अलावा जो सबसे ज्यादा इन्होंने फोकस किया है अपने अपने जो विवरण में, वो गुर्जर प्रतिहार एंड पाल डायनेस्टी के जो शासक हुए उनकी प्रशंसा बहुत ज्यादा किया गया है। इसके अलावा उन्हीं पर ज्यादा फोकस किया गया है। अब यहाँ पर एक बात और देख लीजिए, नाइन्थ सेंचुरी में जो आ रहे हैं तो नाइन्थ सेंचुरी कब से कब तक माना जाएगा, तो यहाँ पर देख लीजिए, तो नाइन्थ सेंचुरी 801 से लेकर आपको 899 एडी के बीच के जो काल पीरियड है उसको नाइन्थ सेंचुरी के नाम से हम जानते हैं। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या क्या पढ़ा, तो इस स्लाइड्स में आपने जाना कि अरब से चलकर जो व्यक्ति आ रहे हैं वो जो पहले व्यक्ति हैं वो Suleiman है। Suleiman के बारे में जाना कि Suleiman भारत के किस भाग में विजिट कर रहे हैं और किस भाग के सामाजिक व्यवस्था के बारे में बता रहे हैं, किसके दरबार में जा रहे हैं, इन सब के बारे में आपने विस्तृत रूप से जाना। अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और, और कुछ जानते हैं। जैसा कि स्लाइड्स पे आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा है al-Masudi, तो आप ध्यान रखिए इसके पहले आपको स्लाइड्स में आपको बताया था Suleiman जो आए थे वो नौ नौवीं शताब्दी में आए थे और ये जो है ये दसवीं शताब्दी में आ रहे हैं, ठीक है। 941 से लेकर 943 ये जो काल पीरियड है, इतना दिनों तक इन्होंने जो al-Masudi है वो भारत में रहे थे। 941 में आए थे और 943 में वो चले गए थे, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक बात और ध्यान दीजिए कि जब ये टेंथ सेंचुरी में आ रहे हैं तो भारत के किस टाइम पीरियड के जो भारत के सामाजिक व्यवस्था के बारे में यदि सवाल आपसे पूछ दिया जाए कि जो al-Masudi हैं किस टाइम पीरियड के, किस सेंचुरी के भारतीय समाज के बारे में, भारतीय इकोनॉमिकल कंडीशंस के बारे में अपने विवरण में al-Masudi ने लिखा है, तो आप बताएंगे टेंथ सेंचुरी के, भारत के टेंथ सेंचुरी के जो सामाजिक व्यवस्था है, जो सोशल कंडीशंस है, उसके बारे में al-Masudi ने अपने विवरण में उसको मेंशन किया है, लिखा है, ठीक है। इसके अलावा वो राष्ट्रकूट डायनेस्टी जो थी उनके दरबार में उन्होंने विजिट करा था। कौन विजिट करा था? तो al-Masudi ने। आपको Suleiman के बारे में आपको बताया था मैं जो पिछले स्लाइड्स में कि वो जो पाल एंड गुर्जर एंड प्रतिहार जो डायनेस्टी थी, जो गुजरात एंड बंगाल वाली क्षेत्र में थी, वहां पर विजिट करते हैं, मतलब मुख्य रूप से उत्तर भारत में विजिट करते हैं। लेकिन जब al-Masudi आते हैं तो वो जो राष्ट्रकूट वाले क्षेत्र है, राष्ट्रकूट जहां पर शासन कर रहे हैं वहां पर वो विजिट करते हैं। आप नक्शे में देख लीजिए कि कहाँ पर राष्ट्रकूट स्थित है, उनकी डायनेस्टी कहाँ तक थी। तो ये हमारा प्यारा भारत हो गया। और जो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये जो कर्सर को आप देख लीजिए हाईलाइट जो किया गया है, इस जो रीजन थी यहाँ पर राष्ट्रकूटों का शासन था, ठीक है। यहाँ पर राष्ट्रकूटों का शासन था, यहाँ पर आपको गुर्जर प्रतिहार का शासन था। और यहाँ पर बे ऑफ बंगाल, बंगाल जो है एरिया, जो बंगाल, झारखंड, बिहार वाले जो एरिया है, यहाँ पर आपको पाल डायनेस्टी का शासन था। और या मान्यखेट जो है इसकी राजधानी थी, किसकी, तो आपको राष्ट्रकूटों की राजधानी थी, ठीक है। तो इस नक्शे में आपने देखा जाना कि जो किस रीजन्स में भारत के कितने बड़े क्षेत्र में जो राष्ट्रकूटों का शासन था और जो al-Masudi थे इसी क्षेत्र में आए थे, ठीक है। तो आपको इस तरह के भी सवाल आ जाती है कभी काल। क्रोनोलॉजी एंड जो फैक्ट है वो आपको हिस्ट्री में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, महत्व रखता है। इसलिए आप जब भी इतिहास को पढ़ें तो क्रोनोलॉजिकल जो ऑर्डर है उसमें सजाकर पढ़ें। इससे क्या होगा, तो आप चीजों को, घटनाओं को कोरिलेट करके जब पढ़ेंगे तो एक जल्दी आपको याद होगा। तो ऐसी सवाल कई बार आ जाता है, आपको एक करे जो टेबल दो दे दिया जाएगा और एक करे al-Masudi Suleiman लिख दिया जाएगा और सेकेंड और दूसरे तरफ आपको लिखा जाएगा, ऐसे जो एक इस लाइन पर रहेगा, यहाँ पर आपको al-Masudi दे दे, दे दिया जाएगा, यहाँ पर Suleiman दे दिया जाएगा और यहाँ पर नाइन सेंचुरी एंड टेन सेंचुरी आपको लिख दिया जाएगा। आप, आपको बोला जाएगा कि मैच कीजिए इन दोनों को, क्रोनोलॉजिकल जो ऑर्डर है उसमें सजाइए। इसका मतलब ये हुआ कि आपको टाइम पीरियड के अनुसार सजाना है कि कौन व्यक्ति al-Masudi कब आए थे और Suleiman कब आए थे। तो जैसे ये जो al-Masudi हो गए वो आपको टेंथ सेंचुरी में आते हैं, तो आपको यहाँ पर ऐसे मिलान करना है, और Suleiman जो है वो नाइन्थ सेंचुरी में आते हैं, तो यहाँ पर ऐसे मिलान करना है। जो मैच करने वाले या फिर आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको सजाने वाली ऐसे नेट के एग्जाम में चीजें आते हैं। तो आपको हमेशा जो डीपली पढ़ना है, आपको ध्यान देना है, एक एक बात को आपको ध्यान देना है कि कहाँ पर किस टाइप से क्वेश्चन आ रहा है, तो जल्दी आप अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। एक और भी ऐसे इसी टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, जैसे आपको लिख दिया जाए कि एक तरह से एक टाइप से जो टेबल बना दिया जाए और लिख दिया जाए कि Suleiman एंड al-Masudi, और दूसरे टेबल में आपको लिख दिया जाए कि राष्ट्रकूट एंड पाल एंड प्रतिहार। तो आपको यहाँ पर इस आधार पर आंसर देना है कि al-Masudi ने, Suleiman ने अपने विवरण में किसको ज्यादा फोकस किया, किस पर ज्यादा लिखा है। तो जो Suleiman है वो किसके बारे में ज्यादा लिखते हैं, तो आपको पाल एंड प्रतिहार वंश के बारे में ज्यादा लिखते हैं, तो यहाँ पर ऐसे इनको टिक करेंगे, ठीक है। और इसके अलावा जो al-Masudi है किसके बारे में ज्यादा लिखते हैं, फोकस करते हैं, तो राष्ट्रकूट के बारे में ज्यादा लिखते हैं। तो इस तरह से टेबल वाले जो मैच करने वाले क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सजाने वाले क्वेश्चंस बहुत आते हैं आपको, इसलिए इन सब चीजों पर, छोटी-छोटी चीजों पर आपको ध्यान देना है, फोकस करना है, डीपली पढ़ना है, ताकि आप हंड्रेड में हंड्रेड क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सके। तो नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं और को जानते हैं। इस स्लाइड्स में आपने क्या-क्या जाना है, तो इस स्लाइड्स में आप al-Masudi के बारे में जाना कि वो कब आ रहे हैं, किस सेंचुरी में आ रहे हैं।
और किसके जो राज दरबार में आ रहे हैं, किस डायनेस्टी के राज दरबार में आ रहे हैं। इसके अलावा आप कुछ क्वेश्चंस को जाना, टाइप टाइप्स ऑफ क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं, आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में सजाने वाले क्वेश्चंस के बारे में जाना, मैच करने वाले क्वेश्चंस के बारे में आपको बताया। तो इस टाइप के चीजों को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं और कुछ जानते हैं। जैसा कि इस स्लाइड्स पे आप देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा है al-biruni. अब तक हमने क्या क्या पढ़ा, तो अब तक हमने जो अरब से चलकर आने वाले दो व्यक्तियों के बारे में पढ़ा, Suleiman एंड al-Masudi के बारे में पढ़ा। Suleiman थे वो आपको नाइन्थ सेंचुरी में आ रहे थे और जो आपको al-Masudi थे वो टेंथ सेंचुरी में आ रहे हैं। और यहाँ पर आप देख लीजिए जो al-biruni है वो इलेवेंथ सेंचुरी में भारत में आ रहे हैं। तो जरा सोचिए कि जब al-biruni इलेवेंथ सेंचुरी में भारत में आ रहे हैं तो वो किस टाइम पीरियड के भारत के सामाजिक व्यवस्था के बारे में अपने विवरण में वो मेंशन करेंगे, लिखेंगे। तो ऑब्वियसली है कि वे इलेवेंथ सेंचुरी के जो भारतीय समाज है उसके बारे में लिखेंगे, ठीक है। अब एक बात और मैं बता दूं al-biruni के बारे में। al-biruni जो था वो आपको ईरान का रहने वाला था। ये किसके साथ आया था, तो महमूद गजनवी जो एक इन्वेडर था, आक्रमणकारी था अरब का, और इसने ही जो सोमनाथ मंदिर थी गुजरात को उसी को लूटा था। तो ये जो गजनी था उसके साथ al-biruni ने भारत में आया था। जब गजनवी जब गजनी से चलकर भारत में आने लगा तो ईरान होते हुए, ईरान आपको अफगानिस्तान, पंजाब, सिंध होते हुए आया था। तो पहले ईरान पर वो आक्रमण किया, इसके बाद वहां की जो साम्राज्य थी उसको नष्ट कर दिया, डिक्लाइन किया। इसके बाद वहां पर एक उसको इंटेलेक्चुअल व्यक्ति प्राप्त होता है जिसे हम al-biruni के नाम से जानते हैं, काफी विद्वान था। तो ये वहां पर आक्रमण किया, इसके बाद al-biruni को वहां से उठा लिया गजनी ने और अपने साथ रख लिया। तो al-biruni की जो व्यक्तित्व थी वो काफी धनी थी, वो कई लैंग्वेज की जानकार था al-biruni. आपको यहाँ पर लिखा है कि जैसे Sanskrit, Persian and Arabian, Sanskrit and Persian तीनों लैंग्वेज पर उसकी अच्छी कमांड थी। किसकी? al-biruni का बहुत अच्छा ज्यादा कमांड था। इसके अलावा वो अदर सब्जेक्ट जैसे मैथमेटिक्स हो गया, खगोल शास्त्र हो गया, फिर सामाजिक शास्त्र हो गया, इन सब के बारे में भी उसकी अच्छी कमांड मानी जाती थी। इसलिए जो al-biruni था एक अच्छा ट्रांसलेटर था, क्योंकि वो बहुत सारी किताबों को ट्रांसलेट भी किया है। इसके अलावा आपकी जो al-biruni द्वारा लिखा गया एक बहुत बड़ी सोर्स है, बहुत बड़ी बुक थी जिसका नाम है तहकीक ए हिंद। यहाँ पर आप नोट डाउन कर लीजिए, जो तहकीक ए हिंद है काफी बड़ी सोर्स है हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, आप इसको नोट कर लीजिए। ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो al-biruni के द्वारा लिखा गया है। अब हम जानेंगे कि जो तहकीक ए हिंद है जो al-biruni द्वारा लिखा गया है उनमें भारत के किन किन चीजों पर ज्यादा फोकस किया गया है। तो यहाँ पर देखिए कि the following topics are discuss in the Tahqiq e Hind. पहला जो सोशल कंडीशंस के बारे में, कल्चर के बारे में कि जो उस टाइम पीरियड में भारत की सोसाइटी कैसी थी, यहाँ की कल्चर कैसा था, ठीक है। इसके अलावा साइंस के बारे में, रिलीजियस धर्म के बारे में बताया गया है कि भारतीय जो समाज थी उसमें आपकी धार्मिक व्यवस्था कैसी थी, धार्मिक कट्टरता कैसी थी, इसके अलावा ज्योग्राफिकल कंडीशंस के बारे में बताया गया है, फिलॉसफी के, भारत की फिलॉसफी दर्शन क्या था, रीति रिवाज के बारे में बताया गया है, वेशभूषा, लोग कैसे ड्रेसेस पहनते थे, कैसी सोच थी, थॉट थी कैसी उनकी थी, इन सब चीजों के बारे में जो al-Biruni है अपने किताब तहकीक ए हिंद में आपको बहुत विस्तृत रूप से लिखा हुआ है, मेंशंस किया है। इसके अलावा जो जाति व्यवस्था के बारे में बताता है कि जो कास्ट सिस्टम थी, वर्ण सिस्टम थी, काफी उसमें कट्टरता थी, लोग छुआछूत, इंटैचबिलिटी के बारे में भी, भेदभाव के बारे में भी उसने बहुत अच्छे से मेंशंस करा है अपने किताब तहकीक ए हिंद में। किसने किया है? al-Biruni ने किया है। इसके अलावा जैसे यहाँ पर लिखा है al-Biruni did not write his book on the basis of his own experience. ऐसा कहा जाता है कि al-Biruni ने वो जो अपने किताब लिखा है तहकीक ए हिंद, खुद अपने एक्सपीरियंस के आधार पर नहीं लिखा है, क्योंकि वो जब भारत आया तो भारत के समाज को जानने पहचानने के लिए वो वहाँ की समाज को खुद अपने आंखों से नहीं देखा, घूमा नहीं, विजिट नहीं किया, बल्कि जब भारत में al-Biruni आया तो यहाँ के लिटरेचर्स को पढ़ने का उसे मौका मिला। तो यहाँ के लिटरेचर जो था भारत, भारत का, उस लिटरेचर्स को पढ़ा, उसके आधार पर उसकी परीक्षण का निरीक्षण करा और इसके बाद एक किताब लिखा तहकीक ए हिंद। तो आपसे आपको क्वेश्चंस आ सकता है एग्जाम में कि जो al-Biruni है वो क्या जो तहकीक ए हिंद अपनी एक्सपीरियंस के आधार पर, अपने अनुभव के आधार पर लिखा है, तो आप बोलेंगे नहीं, अपने एक्सपीरियंस के आधार पर नहीं लिखा है, बल्कि वह भारतीय लिटरेचर्स को पढ़कर, जानकर, समझकर, निरीक्षण कर उस किताब को लिखा, लिखा है। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पर हिंदी में लिखा गया है, हिंदी वालों के लिए आप देख लीजिएगा। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या क्या जाना, तो इस स्लाइड्स में आपने जाना al-Biruni के बारे में कि al-Biruni किसके साथ आया था, और इसके अलावा उनके किताब के बारे में, उनके किताब में क्या क्या मेंशंस किया गया है, इन सब के बारे में आपने जाना विस्तृत रूप से। अब हम नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। जैसा कि स्लाइड्स में आप देख रहे हैं, यहाँ लिखा है चाइनीज स्कॉलर। अब तक हमने क्या पढ़ा, तो अरब से आने वाले जो व्यक्ति थे उनके बारे में आपने पढ़ा, अरब से जो चलकर आ रहे थे, यहाँ पर देख लीजिए अरब से, अरब से Suleiman, al-Masudi and al-Biruni, इन तीनों के बारे में आपने पढ़ लिया कि जो Suleiman कब आ रहे थे, al-Masudi कब आ रहे थे एंड al-Biruni कब आ रहे थे। अब जो चाइना वाले जो पार्ट्स है, चाइना से चलकर कौन कौन आ रहे हैं उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं एक एक करके। तो जो चाइना से पहले व्यक्ति आने वाले हैं भारत में वो हैं आपके fa-hien। Fa-hien, एक बात और यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि जो चाइना से चलकर व्यक्ति आ रहा है भारत में वो अधिकांश क्या होंगे, बौद्ध भिक्षु होंगे। और उनका पर्पज क्या होगा आने का भारत में, तो उनका पर्पज होगा धार्मिक कंडीशन से उसके बारे में जानने के लिए, और विशेष तौर पर बौद्ध, जो बौद्ध धर्म है उसके बारे में जानने के लिए। क्योंकि आपको यहाँ पर ध्यान देना चाहिए कि बौद्ध धर्म के जो सेंटर हुआ करता था इन that time period, और बौद्ध धर्म की शुरुआत भी भारत से हुआ था, तो और बौद्ध धर्म की प्रचार प्रसार का सबसे बड़ी सेंटर जी थी जो भारत में थे। तो इसीलिए चाइना से जो चलकर यहाँ पर बहुत बड़े संख्या में लोग आ रहे थे। क्योंकि आपको ध्यान देना होगा कि जब अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया in the Maurya time period, तो उस समय में अशोक ने क्या किया कि बौद्ध धर्म को प्रचार एंड प्रसार के लिए, जो उनकी फिलोसफी से सत्य एंड अहिंसा को प्रचार एंड प्रसार के लिए अपने पुत्र महेंद्र एंड जो पुत्री थी संगमित्रा उसको श्रीलंका भेजा। इसके अलावा अपने और भी जो मिनिस्टर्स हैं, मंत्री थे, उनको अलग-अलग विश्व के अलग-अलग देशों में राजदूत बना के, एम्बेसडर बनाकर भेजा। किसके लिए? तो प्रचार एंड प्रसार के लिए। किसका? बौद्ध धर्म का प्रचार एंड प्रसार के लिए। तो इसका प्रभाव क्या हुआ? इसका प्रभाव ये हुआ कि इन that time period, उस समय में जो बौद्ध धर्म है काफी तेजी से डेवलप करने लगा, फैलने लगा। और इसका सबसे ज्यादा कहीं प्रभाव पड़ा किस देश पर, किसी देश पर पड़ा था, वो है चाइना। तो इसीलिए बाद में गुप्ता टाइम पीरियड में या फिर मौर्य काल के पतन के बाद में जो चाइना से बड़े संख्या में चलकर लोग यहाँ पर आ रहे हैं, बौद्ध भिक्षु आ रहे हैं, स्कॉलर हिस्टोरियंस आ रहे हैं और भारतीय समाज को जानने की प्रयास कर रहे हैं, विशेष तौर पर यहाँ की जो धार्मिक कंडीशंस है और उसमें भी विशेष तौर पर जो आपको बौद्ध धर्म के बारे में जानने, समझने, स्टडी करने के लिए जो चाइना से लोग यहाँ पर आ रहे हैं, तो उनका यही पर्पज मुख्य था। तो जो पहला व्यक्ति जो चाइना से चलकर आ रहे हैं उनका नाम है Fa-Hien. इन्होंने फाइव सेंचुरी में आ रहे हैं। तो आपसे पूछा जाए कि Fa-Hien किस समय काल के भारतीय समाज के बारे में उन्होंने लिखा है, तो आप बताएंगे कि फिफ्थ सेंचुरी के जो भारतीय समाज है, भारतीय जो धार्मिक कंडीशन है, उसके बारे में उन्होंने अपने विवरण में लिखा है, ठीक है। इसके अलावा जब Fa-Hien भारत में आते हैं तो वे चौदह साल तक, फोर्टीन ईयर तक भारत में ठहरते हैं। किसके दरबार में वो आए थे? तो चंद्रगुप्त सेकेंड विक्रमादित्य के शासनकाल में आए थे। चंद्रगुप्त सेकेंड विक्रमादित्य कौन था? जो चंद्रगुप्त सेकेंड विक्रमादित्य, ये जो गुप्त डायनेस्टी है, गुप्त वंश है, उसके एक महान शासक थे। मेन पर्पज क्या था आने का Fa-Hien का? तो पर्पज यहाँ पर देख लीजिए, फॉर स्टडी बुद्धिज्म। तो बुद्धिज्म की जो धर्म है उसको स्टडी करने के लिए यहाँ पर आए थे, ठीक है। तो ये आपका हो गया चाइना से आने वाले पहले व्यक्ति का नाम Fa-Hien. अब सेकेंड व्यक्ति जो भारत में आता है जिसका नाम है Hiuen Tsang, और Hiuen Tsang जो है सिक्स सेंचुरी में भारत में आता है। Fa-Hien फाइव सेंचुरी में आ रहा था और Hiuen Tsang जो है सिक्स सेंचुरी में भारत में आ रहा है। तो आपसे सवाल पूछा जाए कि जो Hiuen Tsang है भारत के किस टाइम पीरियड के सामाजिक व्यवस्था के बारे में लिखा है, मेंशन किया है, तो आपको बताना है कि वो अपने विवरण में सिक्स सेंचुरी के जो सामाजिक व्यवस्था है, जो आर्थिक व्यवस्था है, जो धार्मिक व्यवस्था है, जो बौद्ध धर्म की कंडीशंस है, जो सिक्स सेंचुरी के, उसके बारे में अधिकांश ये लिखा है। और ये जब भारत में आता है तो 16 ईयर्स तक वो ठहरता है। जो Fa-Hien 14 ईयर्स तक ठहरता है, 14 वर्ष तक, ये 16 वर्ष तक ठहरता है, ठीक है। ये जो हर्षवर्धन, आपने नाम सुना होगा, वर्धन डायनेस्टी के बहुत महान राजा थे, उनके बारे में कहा जाता है अंतिम हिंदू शासक थे उत्तर भारत के, ठीक है। कौन? हर्षवर्धन, ये काफी महान राजा थे। तो इन्हीं के दरबार में कौन आया था? Hiuen Tsang आया था। और Hiuen Tsang का आने का पर्पज क्या था, यहाँ पर्पज देख लीजिए। तो ये भी जो बुद्धिज्म है उसमें उसको स्टडी करने के लिए, बुद्ध जो धर्म है उसको स्टडी करने के लिए यहाँ पर भारत में आए थे, क्योंकि उस that time period बौद्ध धर्म का जो सेंटर था, जो प्रचार प्रसार का सेंटर था, वो बिहार वाले जो रीजन्स हैं, जहां पर आपको नालंदा विश्वविद्यालय हो गया, विक्रमशिला विश्वविद्यालय हो गया, ये सभी सेंटर माने जाते थे। यहाँ से जो बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार का जो काम था वहाँ से शुरू होता था और वहाँ पर बौद्ध धर्म के बारे में स्पेशली पढ़ाई करवाया जाता था, ठीक है। तो इसी के लिए यहाँ पर वो आए थे और ऐसा कहा जाता है कि जो Hiuen Tsang थे वो नालंदा विश्वविद्यालय की स्टूडेंट भी वहाँ भी पढ़ाई भी किया था। अब हम जानेंगे कि जो Hiuen Tsang है अपने विवरण में, अपने किताब में किस चीज पर ज्यादा फोकस किया है कि वो जब वहां पर आए, यहाँ पर आए तो भारत की चीजों के बारे में उन्होंने अपने मेंशन किया, लिखा कुछ, तो सबसे ज्यादा जो फोकस किया उन्होंने वो है रिलीजियन एंड सोसाइटी, जो भारत की जो धार्मिक व्यवस्था है, स्पेशली बुद्ध धर्म के बारे में एंड सोसाइटी के बारे में अपने विवरण में इन्होंने मेंशन किया, लिखा है कि भारतीय सोसाइटी कैसी थी, भारतीय धार्मिक व्यवस्था कैसा था इन दैट टाइम पीरियड, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। और जो तीसरा व्यक्ति यहाँ पर आ रहे हैं चाइना से चलकर, उनका नाम है i-tsing, ठीक है। तो पहला जो व्यक्ति आ रहे थे वो fa-Hien थे, जो फाइव फिफ्थ सेंचुरी में आ रहे थे, और Hiuen Tsang है जो सिक्स सेंचुरी में आ रहे हैं, और i-tsing जो है वो सेवन सेंचुरी में आ रहे हैं, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए जो i-tsing है किस टाइम पीरियड के भारतीय समाज, भारतीय कंडीशंस के बारे में अपने व्यवस्था के बारे में अपने विवरण में लिखेगा, तो आप बताएंगे कि सेवन सेंचुरी के जो भारतीय समाज थी उसके बारे में i-tsing ने अपने विवरण में लिखा है, ठीक है। इनका पर्पज क्या था आने का, आप पर्पज जानेंगे। तो इनका जो पर्पज था वो था विक्रमशिला एंड नालंदा विश्वविद्यालय जो था इन भारत में, उसका भ्रमण करना था। क्यों भ्रमण करना चाहते थे विक्रमशिला एंड नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में? क्योंकि आपको याद रखें ये बौद्ध भिक्षु थे और उस आपको मैं बता चुका हूं कि विक्रमशिला एंड नालंदा विश्वविद्यालय बौद्ध जो स्टडी का केंद्र हुआ करता था, इसलिए यहाँ पर वो विजिट करने के लिए यहाँ पर उनका पर्पस था, आए थे वो। अब हम जानेंगे पहले कि जो विक्रमशिला एंड नालंदा विश्वविद्यालय के लोकेशंस क्या है, वो कहाँ पर विक्रमशिला एंड नालंदा विश्वविद्यालय स्थित है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो चलिए चलते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पे और जानते हैं कि विक्रमशिला एंड नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है। तो जैसा कि स्लाइड्स में आप देख रहे हैं, ये हो गया आपका नालंदा यूनिवर्सिटी, ठीक है, नालंदा यूनिवर्सिटी हो गया। ये आपको नालंदा एक डिस्ट्रिक्ट है, जिला है बिहार में, वहां पर नालंदा जो यूनिवर्सिटी स्थित है। ये प्राचीन भारत का, यहाँ पर देश विदेश से लोग पढ़ने आया करते थे या और यहाँ पर आपको हॉस्टल्स की भी व्यवस्था थी। और जो ऐसा कहा जाता है कि जब इसको नष्ट किया गया तो मतलब एक साल तक यहाँ के पुस्तकालय में आग लगाई थी, वो जलता रहा था यहाँ के पुस्तकालय। तो आप समझिए, समझ जाइए कि जब एक साल तक जलता रहा तो यहाँ कितनी किताबें उपलब्ध होगी, ठीक है, और कितनी ज्ञान का भंडार उपलब्ध होगा, ठीक है, कितनी सोर्स, हिस्ट्री का सोर्स यहाँ पर उपलब्ध होगा। तो ये हो गया आपको नालंदा यूनिवर्सिटी, नालंदा विश्वविद्यालय प्राचीन काल के, ठीक है। यहाँ पर बौद्ध भिक्षु भी आपको दिख रहे होंगे। तो इसमें आपको लोकेशन जाना कि नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है। अब हम जानेंगे कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। जैसा कि स्लाइड्स पे आप देख रहे हैं, यहाँ पर विक्रमशिला विश्वविद्यालय है। ये जो आपको ये भी बिहार में ही स्थित है। ये भी प्राचीन काल की काफी इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी माना जाता था। और ये वज्रयान जो शाखा है बुद्ध धर्म का, वज्रयान भी जो बौद्ध धर्म कई शाखाओं में बट गया था, जैसे हीनयान, महायान और वज्रयान हो गया। तो वज्रयान शाखा का प्रचार प्रसार का विक्रमशिला विश्वविद्यालय केंद्र हुआ करता था। अब हम जानेंगे कि इसके फाउंडर कब इसको स्थापित किया गया था। तो जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय के जो स्थापना करता थे वो धर्मपाल थे। ये जो पाल डायनेस्टी हम लोग बताया था आपको, तो उसी के एक राजा थे धर्मपाल, उन्होंने स्थापित किया था। कब किया था? तो एट से नाइन सेंचुरी में इन्होंने किया था। ये भी अभी जो वर्तमान में आपको भागलपुर बिहार भारत में स्थित है। कौन सा? विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ठीक है। अब यहाँ पर ये भी देख लीजिए, जो नालंदा विश्वविद्यालय के आपको ये फाउंडर कौन है, तो ये कुमार गुप्त, ये जो गुप्त डायनेस्टी के एक राजा थे कुमार गुप्त, इन्होंने इसका स्थापना किया था। और कई जो यहाँ की जो आर्थिक स्थिति को चलाने के लिए, संचालन करने, कई जो गांव थी वो दान में दिया गया था नालंदा विश्वविद्यालय को चलाने के लिए। तो ये हो गया आपका नालंदा विश्वविद्यालय विक्रमशिला विश्वविद्यालय की लोकेशंस इन द वर्तमान टाइम में कहाँ पर स्थित है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं, जैसा कि इस स्लाइड्स में आप देख रहे होंगे कि हमने अभी जो जाना locations of Vikramshila and Nalanda university. अब हम जानेंगे कि जो i-tsing है उनका पर्पस तो आपने जान ही लिया कि भारत में आने का क्या था। अब जो है वो फोकस किन किन चीजों पे की है, जो वो आपको पर्पज आपको मैंने बताया कि वो विजिट के लिए आए थे विक्रमशिला नालंदा विश्वविद्यालय के, तो ऑब्वियसली है कि वो एडुकेशनल जो इंस्टीट्यूशंस हैं, शैक्षणिक संस्थान है भारत के, उसके बारे में अधिक अपने विवरण में फोकस करेंगे। तो आपको यदि पूछा जाए कि नेट के एग्जाम में कि i-tsing जो है भारत, जब भारत में आते हैं और भारत के सामाजिक व्यवस्था को जानते हैं, यहाँ की विजिट करते हैं विक्रमशिला नालंदा विश्वविद्यालय, इसके बाद वो जब अपने विवरण में भारत के किस चीज को, किस फैक्टर को ज्यादा फोकस किया, ज्यादा लिखा है, तो आपको बताना है शैक्षणिक संस्थानों के बारे में भारत की जो एडुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, शैक्षणिक संस्थान है, उसके बारे में ज्यादा लिखा है। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या-क्या जाना, तो इस स्लाइड्स में चाइना से चलकर जो आपको स्कॉलर आ रहे हैं उनके बारे में आप जाना, जिसमें आपको fa-hien हो गए, आपको hiuen tsang हो गए एंड i-tsing के बारे में आपने जाना, उनका पर्पज आने का क्या था, उन अपने विवरण में किन किन चीजों पे ज्यादा फोकस किए हैं और किस शासक के दरबार में वो आए थे, इनके बारे में आपने इस स्लाइड में जाना। अब नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और कुछ जानते हैं। जैसा कि स्लाइड्स में आप देख रहे हैं यहाँ पर ग्रीक इटली स्कॉलर्स, तो मैं आपको बता दूं कि अब तक आपने क्या-क्या पढ़ा। तो अब तक आपने चाइना से चलकर आने वाले जो स्कॉलर थे उनके बारे में पढ़ा, इसके अलावा आपने पढ़ा कि अरब से चलकर जो व्यक्ति आ रहे हैं उनके बारे में पढ़ा, जो चाइना से चलकर पढ़ लिया कि fa-hien, hiuen tsang, i-tsing आए। अब हम जानेंगे कि ग्रीक एंड यूनान से चलकर जो कितने व्यक्ति आ रहे हैं, इन सब व्यक्तियों के बारे में आप पढ़ने वाले हैं आप, ठीक है। ये नक्शे में देख लीजिए, चाइना के बारे में हमने पढ़ लिया, इसके बाद जो अरब वर्ल्ड से जो आ रहे हैं उनके बारे में पढ़ लिया आपने। अब ग्रीक से जो चलकर आ रहे हैं व्यक्ति उनके बारे में आप पढ़ने वाले हैं कि ग्रीक से चलकर कौन-कौन व्यक्ति भारत में आ रहा है। तो जैसा कि स्लाइड्स में आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा है ग्रीक एंड इटली स्कॉलर्स। जो, जो पहला व्यक्ति है जो ग्रीक से चलकर, ग्रीक कहें तो हिंदी में उसको बोलते हैं यूनान, ठीक है। तो यूनान से कौन-कौन व्यक्ति चल के आ रहे हैं, तो Herodotus का आपने नाम सुना होगा। साथ ही साथ मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि जो Herodotus है उन्हें फादर ऑफ हिस्ट्री भी कहा जाता है, फादर इतिहास के पिता कहा जाता है, क्योंकि ये पहले इतिहासकार हैं जो इतिहास के बारे में बहुत कुछ इन्होंने लिखा है। तो Herodotus को फादर ऑफ हिस्ट्री भी कहा जाता है। एक बात और यहाँ पर मेंशन करना चाहूंगा कि इनके समकालीन जो थे, कंटेम्पोररी जो हिस्टोरियन एक और हुआ करते थे, Herodotus के समकालीन थे, जिनका नाम था Livy. Livy ये बेसिकली इटली के राजधानी रोम से थे और इन्होंने भारत का विजिट करा और भारत के सामाजिक व्यवस्था, आर्थिक व्यवस्था, पॉलिटिकल कंडीशंस के बारे में लिखा है अपने विवरण में। तो आपको यहाँ पर एक बात और ध्यान रखना है कि जो Herodotus थे, इनके समकालीन एक और थे जो इटली के थे, रोम से थे, उनका नाम था Livy. इन्होंने भी भारत के बारे में बहुत कुछ लिखा है। अब जो नेक्स्ट हिस्टोरियन जो हैं, जो भारत में आ रहे हैं, उनका नाम क्या है? तो आपको उनका नाम Tesius है, Herodotus Tesius है। तो यहाँ पर एक बात और ध्यान देना है कि जो Herodotus एंड Tesius हैं, ये दो ऐसे इतिहासकार हैं, ऐसे हिस्टोरियन हैं कि वो भारत तो भारत चलकर नहीं आ रहे हैं, लेकिन भारत के बारे में उन्होंने बहुत कुछ लिखा है। कैसे ये संभव हुआ? तो ये बेसिकली ईरान में आए थे और ईरान में ईरानी साहित्य को पढ़ा, ईरानी के लोगों से बातचीत किया भारत के बारे में कि भारत के लोग कैसे हैं, ठीक है, ईरानी लोगों से बातचीत कर कर जो ज्ञान प्राप्त किया, ईरानी साहित्य को पढ़ा। अब, अब यहाँ पर आपको बता दूं कि ईरानी साहित्य में भारत के बारे में कैसा चर्चा आ गया, तो आपको प्राचीन समय से ही ईरान से, अभी वर्तमान जो ईरान है उसको फारसी साम्राज्य के रूप में जाना जाता था इन दैट टाइम पीरियड, ठीक है, फारसी साम्राज्य, फारसी किंगडम के रूप में वहां पर साम्राज्य के रूप में जाना जाता था। तो शुरू से ही वैदेशिक संबंध रहे हैं भारत से, फारसी जो समाज है वहां से रही है। मैं आपको बता दूं कि जो सबसे पहले इंस्क्रिप्शंस, अभिलेख की जो शुरुआत हुई थी वो फारसी साम्राज्य से हुई थी। एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था डेरियस, डेरियस प्रथम थे। ये किसके, किस डायनेस्टी के राजा थे? तो आपको फारसी साम्राज्य के राजा थे जिनका नाम था डेरियस प्रथम। इन्होंने ये बेसिकली एक अच्छे राजा थे और मैंने आपको बताया भी था इनके बारे में पिछले वीडियो में कि ये जो जनता से अपने कनेक्ट हुआ होना चाहते थे, जनता के लिए कुछ करना चाहते थे, जनता से वार्तालाप करते थे, करना चाहते थे। लेकिन इन दैट टाइम पीरियड आज की तरह तो टेलीफोन्स या कॉन्फ्रेंस या फिर टेलीविजन की सुविधा थी नहीं, तो कैसे करेंगे? तो उन्होंने एक आइडिया उनके दिमाग में आया जो इंस्क्रिप्शंस का, तो आ, सबसे पहले अपने जो थॉट थी वो उन्होंने अपने थॉट को, अपने विचार को एक बड़े से रॉक पर, पत्थर पर लिखवा दिया और जगह जगह पर उस पत्थर को रखवा दिया। इससे क्या हुआ, जो वो उपदेश देना चाहते थे, जो जो ऑर्डर देना चाहते थे जो डेरियस प्रथम, वो वो ऑर्डर बहुत अच्छे ढंग से सुलभ रूप से जनता तक डिलीवर हो गया, पहुंच गया। तो इस तरह से इन द वर्ल्ड में इंस्क्रिप्शंस अभिलेख का शुरुआत हुआ। तो उस रॉक को जिस पे लिखा गया था थॉट को, उनके विचारों को, आदेशों को, उसे इंस्क्रिप्शंस के रूप में जानने लगे। और इन द भारत में जो अशोक महान थे, उन्होंने इंस्पायर होकर भारत में जो इंस्क्रिप्शंस के अशोक ने शुरुआत किया। तो इस तरह से भारत में और इन द वर्ल्ड में इंस्क्रिप्शंस की शुरुआत हुई। तो आपको देखा जाए तो प्राचीन समय से ही जो ईरान से, वर्तमान में जो ईरान है, फारसी साम्राज्य से हम, हमारा जो वैदेशिक और व्यापारिक संबंध बहुत अच्छा रहा है। तो इसीलिए हमारे भारत के सामाजिक व्यवस्था के बारे में बहुत सारे लिटरेचर वहाँ उपलब्ध थे। तो Herodotus एंड Tesius ने भारत ना आकर ईरान में आए थे और ईरानी साहित्य को पढ़कर वहाँ के लोगों से बात कर कर भारतीय समाज के बारे में जाना, समझा और लिटरेचर को पढ़कर भारतीय समाज के बारे में बहुत कुछ लिखा। तो उस विवरण को भी हम ऐसे सोर्स के रूप में जानते हैं। तो इस अभी जाना आपने हिस्टोरियंस Herodotus एंड Tesius के बारे में। अब और नेक्स्ट चलते हैं और कुछ जानते हैं। अब एक बात और है यहाँ पर ध्यान देने वाली कि जो Tesius थे उनके जो अकाउंट्स हैं, उनके जो यात्रा वृतांत है वो विश्वसनीय नहीं माना जाता है। क्यों नहीं माना जाता है? क्योंकि उसमें काल्पनिकता जो है, इमेजिनेशंस की ज्यादा प्रयोग किया गया। इमेजिनेशंस के आधार पर आपको जो उनके जो Tesius के अकाउंट्स हैं, जो यात्रा वृतांत है, जो विवरण उसको लिखा गया, इसलिए ज्यादा विश्वसनीय नहीं माना जाता है। जो नेक्स्ट ग्रीक से चलकर व्यक्ति जो आ रहे हैं, स्कॉलर जो आ रहे हैं भारत में, उनका नाम है Nearchus. तो Nearchus बेसिकली जो चीफ कमांडर था कि इनका अलेक्जेंडर का। तो इस तरह से जब वो आक्रमण करने भारत में Nearchus आए थे तो भारतीय समाज को जाना था, समझा था, उसी आधार पर वो अपने विवरण लिखते हैं, यात्रा वृतांत लिखते हैं। तो उसे हम फॉरेन अकाउंट्स के रूप में भी उसे भी पढ़ते हैं। तो ठीक है, ये जो Nearchus हो गए, अब तक हमने क्या क्या पढ़ा, तो Herodotus के बारे में जाना, Tesius के बारे में जाना, अब हम Nearchus के बारे में जान गए। अब नेक्स्ट चलते हैं जो आ रहे हैं यूनान से चलकर, उनका नाम है Aristobulus. ये भी एक बहुत महान व्यक्तित्व है, महान राइटर्स हैं, स्कॉलर हैं, इतिहासकार हैं, जो भारतीय बेसिकली इनके जो विवरण में society, religious conditions, political conditions and economical conditions पर ज़्यादा फोकस किया गया है। भारत की जो धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक जो कंडीशंस है उस पर ज़्यादा इन्होंने फोकस किया है, अपने विवरण में लिखा है भारतीय जो समाज थे उसके बारे में। अब जो नेक्स्ट जो व्यक्ति चलकर आ रहे हैं उनका नाम है Megasthenes. ये बेसिकली जो एम्बेसडर थे, राजदूत थे, किसके? Nearchus का। मैंने आपको जस्ट बताया था कि जब Nearchus को राजा बनाया गया मेसोपोटामिया का, तो इसके पहले जो Nearchus था वो अपने बेटी को यहाँ के जो चंद्रगुप्त मौर्य था, चंद्रगुप्त जो शासक थे मौर्य डायनेस्टी को, उनसे अपनी बेटी की शादी कर दिए थे, विवाह कर दिए थे। इसके बाद जो Nearchus एक दूत भेजता है किसके दरबार में? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। तो Megasthenes जब यहाँ पर आता है तो काफी लंबे समय तक रहता है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, और इसके बाद उसने एक किताब लिखता है भारतीय समाज के बारे में जो काफी इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम है इंडिका। और इंडिका काफी महत्वपूर्ण सोर्स है, लेकिन दुर्भाग्यवश unfortunately in the that time period जो इंडिका है उपलब्ध हमारे पास नहीं है। लेकिन इंडिका के जो अंतिम कुछ भाग पार्ट्स हैं वो अलग हिस्टोरियन ने भी मिलकर लिखा है, तो वो जो पार्ट्स है हमारे पास उपलब्ध है, जिसके आधार पर हम इतिहास के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। तो Megasthenes हो गए। अब जानेंगे कि जो इंडिका है Megasthenes का, उसमें वो किन किन चीजों को, भारत के किन किन पक्षों पर, किन किन पहलुओं पर चर्चा किया है। तो सबसे अहम बात जो है फोकस का, वो सोशल कंडीशंस आपको भारत के कैसा था, सामाजिक कंडीशंस कैसा था, पॉलिटिकल कंडीशंस कैसा था, इकोनॉमिकल कंडीशंस कैसा था, रिलीजियस कंडीशंस कैसा था, इन सबको डिटेली चर्चा किया गया है इंडिका में Megasthenes ने किया है। इसके अलावा मौर्य डायनेस्टी के बारे में बताया गया है, एज वेल एज जो इन्वेजन्स ऑफ अलेक्जेंडर, जो आपको अलेक्जेंडर का आक्रमण था भारत पर किया था जो सिकंदर महान ने, उसको भी यहाँ पर बहुत अच्छा से बताया गया है इंडिका में। इसके अलावा पाटलिपुत्र, जो वर्तमान में हम पटना को, जो बिहार की राजधानी है, कैपिटल ऑफ बिहार है, उसको पहले पाटलिपुत्र के रूप में जानते थे। और ये, ये आपको मगध साम्राज्य जो थी इंडिया भारत की, उसकी राजधानी थी पटना, तो उसको हम पाटलिपुत्र के नाम से जानते थे। तो पाटलिपुत्र के बारे में काफी लंबी विवरण लिखा गया है इंडिका में Megasthenes के द्वारा। तो इन सब चीजों के बारे में Megasthenes ने आपको इंडिका में लिखा है। तो इस स्लाइड्स में आपने क्या-क्या जाना, तो इस स्लाइड्स में आपने जाना कि Herodotus, Tesius के बारे में जाना, Nearchus के बारे में जाना, Aristobulus के बारे में जाना, Megasthenes के बारे में जाना, उसके जो किताब है इंडिका उसके बारे में आपने पढ़ा। अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और, और कुछ जानते हैं। यहाँ पर हिंदी में लिखा गया है, हिंदी वालों के लिए आप देख लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। हिंदी में उसी चीज को हिंदी में लिखा गया है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। Periplus of the Erythraean थी, ये बेसिकली एक बुक्स है, एक किताब है लिटरेचर प्राचीन काल की। इसकी अननोन, इसकी जो राइटर है आज तक पता नहीं चला कि इस बुक्स को किसने लिखा है, इसलिए इसको अननोन हम कहते हैं। लेकिन इसमें जो विवरण लिखा गया है वो व्यापारिक चीजों पर, जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट वाली जो वस्तुएं होते हैं, आयात निर्यात की जो वस्तुएं हैं, उस पर ज्यादा फोकस किया गया है। तो इससे साबित होता है कि कोई व्यापारी ने, कोई व्यापारी स्कॉलर होगा, उन्होंने ही इस किताब को लिखा है। लेकिन इस किताब का जो विवरण मिलता है उसके अनुसार कोई यूनान से चलकर एक व्यक्ति कब आ रहा है, तो एट या एटी सेंचुरी बीसीई में आ रहा है भारत में। यूनान से चलकर कोई अज्ञात व्यक्ति आ रहा है। और जो साउथ इंडिया की जो कोस्टल एरियाज है, जो आपको तटीय प्रदेश है भारत की, जो पोर्ट है, बंदरगाह है, उस पर वो भ्रमण कर रहा है। और इसके बाद वो अपने विवरण में लिख रहा है कि भारत जो किन किन वस्तुओं का विदेश से आयात करता था, इंपोर्ट करता था, और कौन कौन वस्तुओं को निर्यात करता था, मतलब बेचता था, इन सब के बारे में इसमें डिटेली चर्चा किया गया है। Periplus of the Erythraean Sea में, ये बुक्स का नाम है, ठीक है, याद रखिएगा, नोट डाउन कर लीजिए। अब नेक्स्ट चलते हैं। अब यहाँ Ptolemy हो गए, तो Ptolemy आते हैं सेकेंड सेंचुरी में, Ptolemy आते हैं, ये भी यूनानी एक यूनान से चलकर आ रहे हैं और ये सेकेंड सेंचुरी में आते हैं। इन्होंने सबसे ज्यादा फोकस जो किया है वो आपको social conditions of Gupta Gupta dynasty की सामाजिक व्यवस्था था उसके बारे में ज्यादा फोकस किया। क्यों? क्योंकि ये सेकेंड सेंचुरी में आ रहे हैं और सेकेंड सेंचुरी में यहाँ पर गुप्ता एज चल रही है, गुप्ता डायनेस्टी का शासन चल रहा है, तो ऑब्वियसली है कि वो गुप्ता डायनेस्टी के बारे में ही ज्यादा फोकस करेंगे। तो Ptolemy ने सेकेंड सेंचुरी में आते हैं और सोशल कंडीशंस के बारे में ज्यादा फोकस करते हैं, भारत की सोशल कंडीशंस के बारे में। अब नेक्स्ट चलते हैं। इसके बाद Pliny हो गए, Pliny आते हैं। Pliny वन सेंचुरी बीडी में यहाँ पर भारत में आते हैं और उन्होंने भारतीय समाज को जब भ्रमण करा, यहाँ के लिटरेचर को पढ़ा, इसके बाद उन्होंने एक किताब लिखा जिसका नाम था नेचुरल हिस्टोरिका, नेचुरल हिस्टोरिक। ये काफी इंपॉर्टेंट बुक्स है, आपको एज ए सोर्स के रूप में, एज ए हिस्ट्री के सोर्स के रूप में, और इसमें काफ़ी इन्होंने अच्छे ढंग से डिटेली बहुत चीज़ों पर फोकस डाला, काफ़ी पहलुओं पर इन्होंने चर्चा किया है। इसके बाद आपको तो इसी चीज़ को हिंदी में बेसिकली यहाँ पर लिखा गया है हिंदी वालों के लिए, तो आप देख लीजिएगा। और यहाँ पर ख़त्म होता है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि हमारे क्लास में यदि आप रेगुलर बने हुए हैं तो साथ साथ में आप नेट की जो सिलेबस है उसको लेके रखा कीजिए साथ में, और मिलाइए कि हम जो पढ़ा रहे हैं वो सिलेबस में है या नहीं है, क्योंकि आप सिलेबस के अनुसार जब पढ़ेंगे तो आपको चीज़ों को जल्दी आप कवर कर पाएंगे। और मैं भी सिलेबस के अनुसार ही पढ़ा रहा हूँ। नेट हिस्ट्री पेपर सेकेंड का जो सिलेबस है दस यूनिट में विभाजित है, और जो पहले यूनिट में आपको सोर्स के बारे में बताया गया था, जो पहला जो और सोर्स के जो प्रकार है, तीन प्रकार होते हैं मुख्य रूप से सोर्स का, archaeological source, literary source and foreign accounts. तो आर्कोलॉजिकल सोर्स मैंने बता दिया था, लिटरेरी सोर्स भी बता दिया था, हिंदी में कहें तो पुरातात्विक स्रोत एंड साहित्यिक स्रोत मैंने बता दिया था। और इस वीडियो में मैंने आपको जो तीसरा प्रकार जो था फॉरेन अकाउंट्स, तो उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया। तो मुख्य रूप से देखा जाए तो पहले यूनिट के सोर्स वाले जो पार्ट्स था उसको मैं कंप्लीटली खत्म कर दिया हूँ कि सोर्स का तीनों प्रकार के बारे में डिटेली मैंने चर्चा कर चुका हूँ। अब नेक्स्ट जो है फर्स्ट यूनिट का, वो आपको नियोलिथिक जो चारकोलिथिक एज है उसके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगा, ठीक है, आपको बताऊंगा। तो आप इसमें डीपली पढ़िए और चीज़ों को समझने का प्रयास कीजिए। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप नेट के सिलेबस जब भी मेरे वीडियो देखिए तो साथ में जरूर रखा कीजिए। और नेट की जहाँ तक सिलेबस की बात है तो यदि आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं वेबसाइट पर विजिट करके, तो आप टेलीग्राम का लिंक दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन में, उसमें जाकर आप मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए और वहां से जो नोट्स आप प्राप्त कर सकते हैं, किसका नोट प्राप्त कर सकते हैं, तो इस वीडियो का नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको नेट का सिलेबस हिंदी और इंग्लिश दोनों में प्राप्त कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।
Fearless.